अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक जो है isqat.e.hamal। अच्छा, isqat.e.hamal ये हर्ट का एक लास्ट टॉपिक है। हर्ट के अंदर हमने देखा हुआ है कि क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, जैसे कि हर्ट की डेफिनेशन किस किस को आती है भाई?
P H D I I I I double D triple D sir.
P H D, I I, double D, Triple D. चलो जी, P H D, I I और ट्रिपल डी। इसका क्या मतलब? पेन, हार्म, डिजीज, आगे
Injury
डिसेबल, डिसफिगर, डिसमेंबर, ऐसा ही था। अच्छा, डी फेस, ठीक है, चार डी कर लो जिन्हें भी ਤੁਹਾਡੀ मर्जी है, लेकिन है वो एक ही बात ही, ठीक है। तो उसके अंदर ये हर्ट की बाकी किस्म के साथ एक ये किस्म भी है। ये एक बहुत बड़ा, जिसको समझ लो कि ये जुर्म है। इसके अंदर उन्होंने इसको डिफाइन करते हुए ये कहा है कि isqat.e.hamal और एक है isqat.e.janain। क्या चीज़ है इसके साथ? isqat.e.janain या जनन, isqat.e.janain ये क्या होता है? इसके अंदर अभी तक चाइल्ड जो है ना, बच्चा वूम में है, ठीक है, वुमेन के वूम में। वूम क्या होती है? गोद में। अब उसको जो चाइल्ड जिसकी लिम्स ऑर्गन्स अभी तक फॉर्म नहीं हुए, ठीक है, ऑर्गन अभी तक क्या नहीं हुए, फॉर्म नॉट फॉर्म्ड, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? वो बच्चे को अगर मिस कैरी किया जाएगा, himself, herself और by the any other act of person, किसी भी दूसरे पर्सन के एक्ट से, तो उसको क्या किया जाएगा? इसने क्या किया है? मिस कैरेज किया। लेकिन वो जो मिस कैरेज है, अगर तो वो उसकी गुड फेथ में किया गया, उसकी जान बचाने के लिए, ट्रीटमेंट के लिए किया गया, तो फिर वो इस सेक्शन में फॉल नहीं करेगा, अदरवाइज वो क्या करेगा, इसमें फॉल करेगा। तो क्या कहता है? कहता है whoever causes a woman with child whose organs have not been formed to miscarry, if such miscarriage is not caused in good faith for the purpose of the saving the life of the woman and providing necessary treatment to her, is said to cause isqat.e.hamal, ठीक है। और isqat.e.janain क्या होता है? अब isqat.e.hamal की डेफिनेशन समझ आ गई आपको? अच्छा, आगे है जी explanation. A woman who causes herself to miscarry. अब ये हमने जिस तरह देखा है ना कि ऑफेंस हमेशा होता है जो किसी दूसरे के साथ किया जाता है। ऑफेंस कौन सा होता है? जो किसी दूसरे के साथ किया जाता है। एक ऑफेंस हमने इसके अंदर पढ़ा है, कौन सा? कौन सा ऑफेंस है जो अपने साथ किया जाए तो वो भी ऑफेंस है?
सुसाइड है। कौन सा कौन सा एक्ट है वो सेक्शन है? तीन सौ पच्चीस, ठीक है, क्या है?
नहीं सर पच्चीस नहीं।
छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस, कौन सा है? I don't know, तो फिर आप उसको क्यों कर रहे हैं? अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड तीन सौ पच्चीस, ठीक है। अटेम्प्ट करना, अब कहते हैं वो अक्सर पूछा जाता है वो कौन सा ऐसा ऑफेंस है जो कर लो तो सज़ा नहीं, हो जाए तो सज़ा नहीं, और ना हो तो सज़ा है।
Sir suicide.
Suicide meaning there by कि हो गया तो मर गया ना, तो फिर का दी सज़ा, फिर तो सज़ा अगले जहान पूछा जाएगा ना। लेकिन अगर बच गया तो फिर सज़ा। इसी तरह ये भी वही ऑफेंस है, यहाँ पे भी अपने साथ कुछ किया जा रहा है, तो यहाँ पे औरत अगर अपना खुद का मिसकैरेज कर लेती है तो फिर भी वो क्या है, जुर्म है। तीन सौ अड़तीस में ये क्या है, जुर्म है। और तीन सौ अड़तीस ए में इसकी क्या है, पनिशमेंट है। पनिशमेंट कितनी है जी? वो कह रहा है एज ए ताज़ीर पनिशमेंट होगी। कितनी? ताज़ीर का डेफिनेशन तो आती है आपको, कितनी? Which may extend to three years, three years, और साथ में क्या है, and if isqat.e.hamal cause by the consent, ये उस सूरत में है जहां पे कंसेंट से हो, और अगर imprisonment description for term which may extend to 10 years if this isqat.e.hamal cause without the consent of woman, ठीक है, अगर ये कंसेंट के साथ है और अगर विदाउट कंसेंट होगा तो 10 इयर्स तक, विदाउट कंसेंट तो 10 इयर्स तक, ये अप टू साथ लिखना है या एक्सटेंड टू लिखना है, ठीक है।
Yes sir.
अच्छा, अगली बात, इसी का बी का प्रोवाइजो भी है, इसकी ये बी है और ये ए है, इसकी प्रोवाइजो है क्या? Provided that if as a result of isqat.e.hamal any hurt is caused to woman or she dies, the convict shall also be liable to punishment provided for such hurt or death as the case may be. अगर ऐसे सूरत में वो मिसकैरी करते हुए उसको क्या हुआ, कोई नुकसान पहुंचा, हर्ट पहुंचा, या ऐसा क्या हुआ, कोई मर ही गई वो, तो ऐसी सूरत में अगर मर गई तो जो कत्ल हुआ कत्ल की सज़ा, और अगर हर्ट हुआ तो फिर हर्ट की सज़ा, ठीक है। इसी तरह अब आ गया isqat.e.janain। अब isqat.e.janain की बात करते हैं। यहाँ पे अभी क्या नहीं बने थे ऑर्गन्स, नहीं, यहाँ पे ऑर्गन फॉर्म हो गए, ठीक है। अब ऑर्गन फॉर्म हो गए तो उसके बाद अब वो पाँच महीने का जिक्र करता है, इसको बहुत जगह पढ़ा है, जिस वक्त बच्चा पाँच महीने से ज़्यादा है, पाँच या पाँच से ज़्यादा है, तो उस वक्त जो ऑर्गन्स हैं वो फॉर्म हो चुके होते हैं। उस वक्त अगर मिसकैरी किया जाता है तो उसको कहते हैं isqat.e.janain। अब ये इसकी डेफिनेशन क्या है? कहता है whoever causes a woman with child some of whose limbs or organs have been formed to miscarry. उसके सम क्या है? Sum of limbs and और and organs have been formed, formed वो क्या होंगे?
Limbs and organs have been formed.
आप क्या isqat.e.janain होगा या isqat.e.janan होगा। और यही बात हिम हर सेल्फ भी करती तो वो भी इसमें आएगा। अब ये 338 बी है और इसकी जो, अ, सज़ा है वो पनिशमेंट जो है वो एक तीन सौ अड़तीस सी में है, ठीक है। क्या है सज़ा जी? कहते हैं whoever isqat.e.janain shall be liable to, पहली सज़ा वन ट्वेंटियथ ऑफ दियत if child, if the child is born dead. अगर बच्चा पैदा हुआ और उसकी वो क्या है, मरा हुआ पैदा हुआ है, बॉर्न डेड, बॉर्न डेड, तो उसकी सज़ा वन ट्वेंटियथ ऑफ दियत। अब दियत के बारे में तो आप सबको पता है ना, और किन्नू किन्नू पता दियत दा? किसी को पता नहीं है दियत का? पता है जी, आपको पता है? सारा नु पता है ना दियत क्या होती है, कहाँ लिखी हुई है? 323 में, शाबाश, ठीक है। अब दूसरी सज़ा बी में वो क्या है? फुल दियत। कितनी? फुल दियत। किस सूरत में? अगर जिंदा, बॉर्न अलाइव, क्या हुआ है? बॉर्न अलाइव, लेकिन बाद में उसके किसी एक्ट की वजह से ऑफेंडर के वो फौत हो जाए। बॉर्न अलाइव जिंदा पैदा हुआ है लेकिन उसके ऑफेंडर के किसी एक्ट की वजह से वो फौत हो जाए तो फिर क्या है? फुल दियत। और सी, सी क्या है उसका? Imprisonment for either description for term and, ये दोनों क्या था? ये ए और बी क्या था? दियत। उसमें कहा कि या वो ये हो सकता है दो सूरतों में, और एंड इसके साथ, इसके साथ ये वर्ड या, या ये होगा और मतलब अगर पैदा हुआ है तो ये हुआ, और इसके साथ तीसरी सज़ा क्या है, वो है if there are more uh, imprisonment with the description term which may extend to seven years as a tazir, सात साल तक क्या होगी, सेवन इयर्स तक, तो ये सज़ा है। अब इसके अंदर एक प्रोवाइजो भी दी गई है, सब सेक्शन टू, इसकी प्रोवाइजो दो दी गई हैं। क्या देखिए ना, प्रेगनेंसी के दौरान हमल एक तो नहीं होता, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो वो कह रहा है if there are more than one child in the womb of the woman, the offender shall be liable to separate diyat or tazir as the case may be for every such child. तो फिर ये सजाएं अलग अलग एक एक के लिए हैं, ये नहीं है कि अगर वो दो थे, दोनों पैदा हुए हैं, बॉर्न डेड हुए हैं, तो फिर वन ट्वेंटी ऑफ दोनों की, वन ट्वेंटी तो उसकी, वन ट्वेंटी उसकी। और अगर बॉर्न अलाइव हुए हैं, बाद में फौत कर दिए गए, उनको डेथ कर दी हो गई, तो फुल दियत के साथ फुल दियत उसकी भी उसकी भी, और साथ में सात साल तक सजा है। दूसरी proviso, provided further that if as a result of isqat.e.janain, फिर वही बात पिछली कर दी कि अगर any hurt is caused to woman or she dies, तो फिर क्या होगा, the offender shall also be liable to imprisonment provided for such hurt or death as the case may be. तो ये आपकी isqat.e.hamal और isqat.e.janan या जनीन था, ये चीज़ें, और बाकी हर्ट आप लोगों ने सारा देख लिया हुआ है। थैंक यू वेरी मच जी।